फ्रूट भी आ गया है। तो फ्रूट आ गया तो फ्रूट को सेलिब्रेट तो करना बनता है। एक बार लगाओ 20 साल तक बड़े आराम से ये चलता रहता है। और मार्केट वैल्यू की बात करें तो बहुत अच्छी मार्केट वैल्यू है। किसान भाई राम राम, मैं नरेंद्र सिंह चौहान। अपने फार्म पे हमने आधा किला ड्रैगन फ्रूट का लगाया था, उसे मैं दिखा रहा हूँ। मात्र एक साल के ये पेड़ हुए हैं। एक साल में कैसी ग्रोथ आ गई अब की बार फ्रूट भी आ गया है। तो फ्रूट आ गया तो फ्रूट को सेलिब्रेट तो करना बनता है। तो हमारा सेलिब्रेशन कैसे होता है? किसानों के साथ होता है, ताकि हम किसानों को दिखा सके भी एक साल में कैसी ग्रोथ है, कैसे पेड़ पे फल आया है, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो कोई भी किसान ड्रैगन फ्रूट को अपने यहाँ लगा सकता है। इसकी आवश्यकताएं बहुत कम होती है। खाद इसको नहीं चाहिए, पानी ज्यादा इसको नहीं चाहिए, कम से कम पानी पे और कम से कम न्यूट्रिशियस वैल्यू हो ना, रेतली जमीन हो जहाँ ताकत कम हो मिट्टी में, उसमें ज्यादा कामयाब रहता है। ज्यादा ताकतवर जमीन इसको नहीं चाहिए। कुछ एक पोषक तत्व चाहिए जो कि उस मिट्टी में नहीं है, तो वो सिर्फ हमें देने पड़ेंगे, वरना तो इसके किसी तरह के फर्टिलाइजर की जरूरत नहीं है। और वो भी केचुआ खाद वर्मी कंपोस्ट से पूरे हो जाते हैं। किसी भी तरह का केमिकल स्प्रे या केमिकल खाद इसको नहीं दिया जाता। और मार्केट वैल्यू की बात करें तो बहुत अच्छी मार्केट वैल्यू है। बाहर के देश से फ्रूट आया है, अभी इंडिया में तो इसकी उपलब्धता बहुत कम है, तो अभी भी हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। अगर किसान इसमें साथ देंगे, अच्छे पेड़ लगाएंगे, अच्छी पैदावार करेंगे, इंपोर्ट करने की बजाय हम एक्सपोर्ट करने पे आ जाएंगे, क्योंकि कृषि प्रधान देश है हिंदुस्तान। तो, तो भारतवर्ष में इसकी खेती बड़े आराम से हो सकती है। जलवायु पूरी तरह से उपयुक्त है, ज़्यादा ठंड इसको नहीं चाहिए और गर्मी ये पूरी सहन कर लेता है, कोई किसी तरह का इसमें डाउट नहीं है। सिर्फ देखभाल की बात करें तो इसमें एक ही बीमारी आती है, फंगस ज़्यादा ठंड में लगती है या बरसात में लगती है। तो इसके साफ सफाई का अगर हम ध्यान रखें, नीचे से कबाड़ की सफाई रखें, तो ये हवा में होता है, तो ज़्यादा पानी आएगा ऊपर से बरसेगा तो नीचे चला जाएगा, इस पे पानी नहीं ठहरता। इसके साथ साथ थोड़ी मिट्टी और केचुआ खाद डाल दीजिए तो अच्छी ग्रोथ ये करेगा। ये देखिए किस तरह से मैं दिखाना चाह रहा हूँ, कैसे पेड़ों पे हमारे जाल पे ये चढ़ गए हैं। सिमटेड पोल है, एक बार लगाओ 20 साल तक बड़े आराम से ये चलता रहता है। आए साल जो जाल के ऊपर है जरूरत से ज्यादा बढ़ जाते हैं तो उस पर काट छाट कर देते हैं। और फिर जितना इसमें फुटाव होगा, साइडों का फुटाव काट के हम इसके अंदर से निकाल के ऊपर ही फुटाव लेते हैं। जितना इसमें ज्यादा फुटाव होगा उतना ही ज्यादा फल आएगा। तो कोई भी किसान ड्रैगन की खेती करना चाहता है तो बड़े आराम से कर सकता है। मार्केट बहुत अवेलेबल है, इतनी मार्केट अवेलेबल है कि इतनी तो पैदावार भी नहीं है। ड्रैगन की अगर लगाने की बात करें तो ये पोल पे लगाया जाता है, सिमटेड पोल होते हैं। सिमटेड पोल आप अपने भी तैयार कर सकते हैं और बने बनाए भी मिल जाते हैं। दोनों तरह से आपको अवेलेबिलिटी इसकी है। फर्मा बनवा के अपने आप तैयार किए हैं, आप अपने आप भी तैयार कर सकते हैं और बने बनाए भी ले सकते हैं। लगेंगे पिलर पे ही, नीचे नहीं लगेगा, ये पिलर पे ही लगाया जाता है और पिलर पे ही चढ़ाया जाता है।